हेलो एवरीवन वेलकम बैक तो अनुदर वीडियो तोड़ी आम गोंग तो तेल बाओ बाओ ब्यूटिफुल फ्रोग फॉर यू लिटल वन ये ड्रस मैंने बनाई है शिक्स तो स्यावन इयर बेबी के लिए तो करते हैं स्टार्ट प्रोग बनाने के लिए मैंने लिया है डेड़ मेंटर प्लेन कोड़न फैब्रीक ये सिंगल पीस है फ्रंट टोप पार्ट के लिए जिसकी वीर्थ है 16 इंचीज लैंध है 17 इंचीज कपड़े को सेंटर से फोल्ड करेंगे ये सिंगल पीस है बैक पार्ट के लिए जिसकी वीर्थ है 20 इंचीज लैंध है 17 इंचीज कपड़े को सेंटर से फोल्ड करेंगे फिर फ्रंट पार्ट को बैक पार्ट का जो फैब्रीक है उस पे रखेंगे बैक पार्ट का जो कपड़ा है उसकी वीर्थ है टू इंचीज जादा है फ्रंट पार्ट से उसको अंदर की ग्रफ फोल्ड करेंगे अभी माक करेंगे सोल्डर सोल्डर लेंगे पांच इंचीज आम होल लेंगे छे इंचीज फिर माक करेंगे चेस्ट चेस्ट लेंगे 7 इ बेक नेक डैप्थ मार्कट और इसमाग तरी इंचीज एक सब्सुर्ट सेडें कपड़े को कट करेंगे इसको साइड में रखेंगे अभी हम पैक पार्ट को सेंटर से कट करेंगे यह टूपीस बैक पार्ट के लिए हैं इनको सेंटर रफोल करेंगे और फिर स्टीच करेंगे यह टूपीस हैं बोटम पार्ट के लिए जिनकी लेंद है बारा इंचीज वीर्थ है बारी इस इंचीज अभी मार्क करेंगे टू इंचीज टू इंचीज सेम इसी तरीके से बैक पार्ट पे भी मार्क करेंगे बोटम पार्ट पे जो मार्क लगाए हैं वहां से प्लेश डालेंगे अभी फ्रोग के स्टीचिंग करेंगे उसके लिए बैक पार्ट का एक पीस लेंगे सेंटर से फोल्ड करेंगे और स्लाय लगाएंगे सेम इसी तरीके से बैक पार्ट का साइकंड पीस भी स्टीच करेंगे अभी दोनों को बोटम से अटाइच करेंगे अभी फ्रेंट टोप पार्ट लेंगे सोल्डर से अटाइच करेंगे दोनों पार्ट को अभी नेक को स्टीच करेंगे नेक को स्टीच करने के लिए एक पट्टी लेंगे पट्टी को नेक के साथ साथ अटाइच करेंगे अभी छोटे-छोटे कट्स लगाएंगे कट्स लगाने के बाद कपड़े को सीधी साइड टर्न करेंगे फोल करेंगे और सिलाई लगाएंगे नेक्स टीच करने के बाद आम हूल को स्टीच करेंगे आम हूल को स्टीच करने के लिए पट्टी लेंगे और आम हूल के साथ साथ अटाइच करेंगे अभी चोटे-चोटे कट्स लगाएंगे पट्टी को सीधी साइड टर्न करेंगे फोल करेंगे और उपर से सिलाई लगाएंगे एक आम हूल को स्टीच कर लिया है सेम इसी तरीके से दूसरे आम हूल को स्टीच करेंगे अभी बोटम पार्ट लेंगे प्लीस डालेंगे बोटम पार्ट को फ्रंट टोप पार्ट के साथ अटेज करेंगे सेम इसी तरीके से बैक बोटम पार्ट को स्टीच करेंगे और फिर अटेज करेंगे अभी दोनों पार्ट को साइड से अटेज करेंगे एक साइड से अटेज कर लिया है अभी दूसरी साइड से अटेज करेंगे अभी बोर्डर को स्टीच करेंगे अभी सीधी साइड टरन करेंगे पोकेट के लिए फैब्रिक लेंगे जिसकी वीर्थ है पांच इंचीज प्लैंथ है छे इंचीज अभी पट्टी लेंगे जिसकी वीर्थ है 1.5 इंचीज पट्टी को एक साइड से अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और हाथ से प्रेस करेंगे अभी दूसरी साइड से पट्टी को जो कपड़ा पोकेट के लिए लिया था उसके साथ साथ अधा टैस करेंगे जो एकस्टा कपड़ा है उसको कट करेंगे और जो कोर्नर है उन पर छोटे-छोटे कट्स लगाएंगे अभी पट्टी को सीधी साइड टन करेंगे फिर उपर से कपड़े को फोल्ड करेंगे और स्टीज लगाएंगे अभी पोकेट को टैस करने के लिए फ्रोग पे माक लगाएंगे माक करेंगे टो इंचीज टो इंचीज अभी जो माक लगाएंगे उन पर पोकेट को अटैस करेंगे माक करेंगे पोकेट करेंगे अभी अगाएंगे अभी जो माक पोकेट करेंगे अब भी पोकेट के उपर कैप लगाने के लिए कपड़ा लेंगे कपड़े की वीड़ है साथी चार इंचीज लेंद है पांच इंचीज कपड़े को सेंटर से फोर्ड करेंगे फिर दोनों साइड से स्टिच लगाएंगे सीधी साइड करेंगे फिर उपर से एक स्टिच लगाएंगे अभी जो अपन साइड है वहाँ आवर लॉक स्टिच लगाएंगे कैप को अटैच करेंगे अभी दूसरी साइड भी पोकेट और कैप को स्टिच लगाएंगे अभी बैक पार्ट पर बटन से लगाएंगे और बटन होल्स बनाएंगे अभी फिरोग को प्रेस करेंगे फिर बैल्ट बनाएंगे और दो स्ट्रप्स बनाएंगे कि फेले के लिए्या बीक टरफ लिए सब्सक्रूण दोनों साइड लगा है Cantativa को अम्टेमें अजरुम्ट दोनों साइडुा करें में धुने के लिए और hilar कीजिए अफिद्धिस थे कि लगेते शीखने抖़ता कई नहीए वीडियो मेरी को छेखी है बाइ बाइ